कि वो अपनी जान छुपा के रखते हैं, हम अपनी जान हथेली पे रखते हैं। कि वो अपनी जान छुपा के रखते हैं, हम अपनी जान हथेली पे रखते हैं। वो छुप के हमला करने वाले कायर सामने से क्या लड़ेंगे, हम हमेशा बांध के सर पे कफन रखते हैं। कि शेर की यारी होती नहीं है चील कौओं सियारों से, बुजदिल कभी खेलते नहीं है घातक हथियारों से, बौने कभी टकराते नहीं है पत्थर के दीवारों से, और देशभक्त हाथ मिलाते नहीं है वतन के गद्दारों से।
नमस्कार, आप Sach Talks देख रहे हैं और मैं आपके साथ सुधांशु शेखर। अभी हमारे साथ जो शख्स हैं उनको राष्ट्रवाद कवि के नाम से जाना जाता है, उनका नाम है बाला बिहारी। वो लगातार सामाजिक, राजनीतिक और राष्ट्रवादी मुद्दों पर अपना वक्त बात रखते हैं, अपना पक्ष रखते हैं और उस पर वो कविता लिखते हैं। तो हम अभी शुरुआत करेंगे आज उनसे, क्योंकि आज कारगिल विजय दिवस है, तो इसी मुद्दे पे उन्होंने कुछ कविता लिखी है, उसी से शुरुआत करेंगे। सबसे पहले आपका स्वागत है।
सबसे पहले Sach Talks news के सभी श्रोताओं को कवि बाला बिहारी सादर प्रणाम करता है। और देखिए, हमारी कविता की चार पंक्तियां हैं। कारगिल विजय दिवस है कि अपने जीते जी हम तिरंगे को झुकने नहीं देंगे, चाहे जितनी जोर लगा लो आतंक को पनपने नहीं देंगे, और दिन रात लगे हैं जो सैनिक भारत की सुरक्षा में, उन वीर शहीदों की कुर्बानी हम व्यर्थ नहीं होने देंगे। कि रोज रोज के हमलों से अब जीना मुश्किल है, ये मैंने तब लिखा था जब 2014 से पहले भारत पाकिस्तान सीमा पर प्रतिदिन हमारे भारतीय सेना पर हमला हुआ करता था। तब मैंने लिखा था कि रोज रोज के हमलों से अब जीना मुश्किल है, शहीदों के बलिदानों को दिल से मिटाना मुश्किल है, उन वीर शहीदों की लहू की कीमत अब बता दो, और पैदा हो रहे हैं जिस कोख से आतंकी, उस कोख को ही बम से उड़ा दो। आपको पता है, आप लोगों को ज्ञात होना चाहिए कि सैनिकों को कमजोर करने का प्रयास किसने किया। 2014 से पहले भारतीय सेना इस स्थिति में थी कि 20 दिन के लड़ाई के लिए भी भारतीय सेना के पास गोला बारूद नहीं था, और आज भारतीय सेना इस स्थिति, इस स्थिति में है कि पाकिस्तान जैसे पांच देशों के साथ भारतीय सेना लगातार दो साल तक जंग लड़ सकती है। और सैनिकों को कमजोर करने का प्रयास किसने किया? बुलेट प्रूफ जैकेट और अत्याधुनिक हथियार नहीं देना, ये किसकी साजिश थी? ये देश के गद्दार कांग्रेसी नेताओं ने साजिश रच रखी थी।
अच्छा, पाकिस्तान का जिक्र किया, ये नापाक जो पाकिस्तान है उसको लेके कुछ लिखे हैं कि नहीं अभी तक?
नहीं, मैं आपको सुना रहा हूं, मैं उसी पे आ रहा हूं। और पहले बता दूं कि कैसे हमारे देश में इन कांग्रेसी नेताओं ने षड्यंत्र करके हमारे सेना को कमजोर करके रखा था, और इन लोगों ने देश को टुकड़ों में बांटने की पूरी साजिश कर ली थी। और इस बात की देश को तनिक भी भनक नहीं थी। और इसका साफ जवाब है कि जब प्रश्न पीढ़ियां पूछेंगी इतिहास जुबान तो खोलेगा, कि जब प्रश्न पीढ़ियां पूछेंगी इतिहास जुबान तो खोलेगा, और देश के नमक हरामों पर पूरा देश डोलेगा। अपने मान स्वाभिमान के रक्षा के लिए, अपने मातृभूमि के रक्षा के लिए युद्ध तो लड़ना ही पड़ता है। और आपको पता है कि हमारे भारतीय सैनिक जितने शेर की तरह लड़कर युद्ध में शहीद नहीं हुए हैं, उससे ज्यादा हमारे भारतीय सैनिक पाकिस्तानियों द्वारा पाले गए उनके आतंकवादियों के आत्मघाती हमले और धोखे से किए गए वार में शहीद हुए हैं।
तो कविता की पंक्तियां हैं हमारी कि वो अपनी जान छुपा के रखते हैं, हम अपनी जान हथेली पे रखते हैं। कि वो अपनी जान छुपा के रखते हैं, हम अपनी जान हथेली पे रखते हैं। वो छुप के हमला करने वाले कायर सामने से क्या लड़ेंगे, हम हमेशा बांध के सर पे कफन रखते हैं। कि शेर की यारी होती नहीं है चील कौओं सियारों से, बुजदिल कभी खेलते नहीं है घातक हथियारों से, बौने कभी टकराते नहीं है पत्थर के दीवारों से, और देशभक्त हाथ मिलाते नहीं है वतन के गद्दारों से, देशभक्त हाथ मिलाते नहीं है वतन के गद्दारों से।
इनका वीर रस जो कविता है उनमें कहना है कि देशभक्त कायर से हाथ नहीं मिलाते हैं, और लगातार इसी मुद्दों पे लिखते हैं कि प्रेम रस पे भी कभी-कभी कविता लिखते हैं आप।
नहीं,
ये तो वीर रस हो गया, वीर रस पे हर एक कवि लिखते हैं, लेकिन प्रेम रस तो कभी ना कभी छुपा होगा आपके अंदर,
आ, मैंने लिखा नहीं है प्रेम रस, नहीं।
आज तक कभी नहीं।
मेरी कविता जब भी मेरी कलम चली है वो राष्ट्रवाद के लिए चली है, देश हित में चली है, और देश के हर ज्वलंत मुद्दे पे चली है, और देश के उन लोगों पे चली है जो भारत में रहकर भारत माता को गालियां देते हैं, तिरंगा झंडा जला देते हैं और जय हिंद वंदे मातरम का विरोध करते हैं।
ये हमेशा से लोग कहते रहते हैं कि कोई कवि और शायर बनता है तो दिल टूटता है तभी शायर बनता है, तो आप क्यों बने, आप कवि क्यों बने?
हम अप, हम अपने मातृभूमि के लिए कवि बने। देश में पल रहे गद्दारों की भाषा को जब सुने और कहीं ना कहीं जब हमको लगा कि मुझे लिखना चाहिए और इन लोगों का विरोध करना चाहिए, तो मैंने लिखना शुरू किया।
आप, आप राजनीतिक पार्टी से भी जुड़े हुए हैं और राजनीतिक मुद्दों पे भी लिखते हैं, तो कुछ एक राजनीतिक मुद्दे पे हो जाए कुछ।
देखिए, कुछ लोग, कुछ राजनीतिक पार्टियां हैं जो देश का खाकर ही देश में गद्दार तैयार करते हैं, वो दुश्मन मुल्कों से मिलकर यार तैयार करते हैं, और हम राष्ट्र प्रेमी हैं, हमें वतन से प्यार है, इसलिए वतन के हिफाजत के लिए हम वफादार तैयार करते हैं। इस भारत भूमि पर कांग्रेसी नेताओं द्वारा और उनके कार्यकर्ताओं द्वारा मोहम्मद अली जिन्ना का तस्वीर लगाया जाता है, उस पर फूल माला चढ़ाया जाता है, जो संपूर्ण भारत के लिए अपमानजनक है। और मोहम्मद अली जिन्ना जो भारत विभाजन के दौरान आठ लाख से ज़्यादा हिंदुओं का हत्यारा था, उसे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी बताया जाता है। ये वीर शहीदों का अपमान है। और ऐसे घृणित कार्य करने वाले कुछ मुट्ठी भर गद्दार हैं भारत में, जो भारत के मान स्वाभिमान को गिराने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते हैं। तो मैंने लिखा था कि जुल्मी जिन्ना के चित्रों को नोच डालो दीवारों से, कांग्रेस की सरकार नहीं है कह दो उन गद्दारों से। कि अंग्रेजों भारत छोड़ो का जिन्ना ने विरोध किया, कदम कदम पर देशभक्तों का मार्ग अवरोध किया। कि हार नहीं मानी थी हमने अंग्रेजों के तोप तलवारों से, लेकिन जख्मी हो गए हम जिन्ना जैसे गद्दारों से, लेकिन जख्मी हो गए हम जिन्ना जैसे गद्दारों से। कि कितने जख्म दिए जिन्ना ने, उन जख्मों को मिटाना मुश्किल है, लाखों हिंदुओं के मस्तक का हिसाब भुलाना मुश्किल है। कि विभाजन का दर्द हमारे दिलों में अभी भी जिंदा है, और नेहरू जिन्ना की करनी से आज भी हम शर्मिंदा हैं, नेहरू जिन्ना की करनी से आज भी हम शर्मिंदा हैं।
कि जिन्ना पे बहस नहीं होगा, अब और सहन नहीं होगा, इस पे चिंतन गहन होगा, गद्दारों का मरण होगा कि हिंद में बैठे पाक प्रेमियों की आत्मा को परमात्मा में लीन कर दो और कायर पाक मानेगा नहीं इसे भारत में विलीन कर दो। कि मोदी जी दुनिया को गुंजा दो इनकलाब के नारों से और भारत को मुक्त करा दो इन मुट्ठी भर गद्दारों से। कि देशद्रोहियों गिदड़ों के मंसूबों पर पानी डाल बुझा डालो और जिस भाषा में समझे दरिंदे उसी भाषा में समझा डालो। कि आग लगवा दो, गोली चलवा दो उन गिदड़ों की टोली पर और जुबा खींच कर लगाम लगा दो गद्दारों की बोली पर। कि जिन्ना जैसे मक्कार का काला पाना मत खोलो और बिस्मिल भगत आजाद के साथ जाहिल जिन्ना को मत तोलो। कि ना को चना चबवा दो जो हिंद में बैठकर आघात करे और गर्दन उड़ा दो देशद्रोहियों की जो देशद्रोह की बात करे।
एकदम आगोश आक्रोश सब कुछ आपके अंदर भरा हुआ है, क्यों?
देखिए, हमारे देश में जब हमारे माँ भारती को गाली दिया जाता है, जब तिरंगा झंडा जलाया जाता है, ये भारत भूमि हजारों लाखों राष्ट्रवादियों के शहादतों पर खड़ा ये हमारा देश, जब उनको गालियां दिया जाता है तो कहीं ना कहीं एक राष्ट्रवादी का खून खौल जाता है। और जो लोग तिरंगा झंडा जलाते हैं और जय हिंद वंदे मातरम का विरोध करते हैं तो उनके लिए कविता है कि अगर अशफाक को समझे होते तो ऐसी भूल ना करते, अपने अहले वतन के साथ ऐसी तुलना करते, अब्दुल कलाम के कलाम को अगर समझ लिए होते तो इस तरह से वंदे मातरम को गुल ना करते। कि वतन के लिए देश हित में आवाज उठाई जाएगी और राष्ट्र के लिए सख्त से सख्त कदम उठाई जाएगी और संविधान को बदलना ही क्यों ना पड़े, लेकिन हर एक भरतवंशी से वंदे मातरम बुलवाई जाएगी।
मतलब सबसे बुलवाया जाएगा इस देश में।
बिल्कुल, आपको पता होना चाहिए कि इस देश में ऐसे भी नेता हैं जो हमारे संसद भवन में शपथ ग्रहण के दौरान जय फिलिस्तीन का नारा लगाते हैं।
लोग कहते हैं धर्मनिरपेक्ष देश है तो यहाँ जिसका जो मन है वो करे, लेकिन जरूरी तो नहीं कि सबको बोलना पड़ेगा।
नहीं, आपका धर्म है, हम आपके आपका सम्मान करते हैं, आपके धर्म का सम्मान करते हैं। तो आप जिस देश में रहते हैं तो आपका कर्तव्य है कि आप उस देश का सम्मान करें। जिस देश में आप जन्म लिए हैं, जहाँ से आपको, जहाँ की जनता आपको सपोर्ट कर रही है, जहाँ के लोगों से आप वोट लेकर के नेता बन रहे हैं, और उसी मातृभूमि का आप जय नहीं बोलिएगा तो ये तो गद्दारी है वतन से। फिर आप इस वतन में रहने के काबिल कहाँ से हैं?
Narendra modi जी के ऊपर भी कुछ लिखे हैं।
देखिए, Narendra modi जी तो आ, को विपक्षी पार्टियां हमेशा से तरह तरह का आरोप उन पे लगाते रहती हैं, उनको कोसते रहती हैं। और तो मैंने उनको लिखा था उन पे कि मिजाज से कोस लेना मोदी को, और ये उनके उनको उनके पार्टी को रोकने के लिए, Narendra modi जी को रोकने के लिए, उनकी ताकत को कम करने के लिए विदेशों में भी जाकर राजनीतिक पार्टियां शिकायत करती हैं उनका। तो मैंने लिखा था कि मिजाज से कोस लेना मोदी को, और ये सारे विपक्षी पार्टियां एकजुट होकर महागठबंधन बनाए केवल एक अकेला मोदी को रोकने के लिए, क्योंकि वो गरीब माँ के बेटे हैं, एक समाज के सबसे पिछले पायदान से आते हैं और देश के सबसे बड़े सत्ता पे अभी विराजमान है अभी। तो मैंने लिखा था कि मिजाज से कोस लेना मोदी को, पहले महागठबंधन की तस्वीर तो देख लो, खूबसूरत चमन को उजड़ा हुआ बताते हैं, इनकी नजर की तासीर तो देख लो, और जिस मोदी ने हरा कर दिया इस उजड़े चमन को, उस मोदी को बदनाम करने की साजिश तो देख लो। और जानते हैं ये महागठबंधन वाले क्या कहते हैं कि मैं खुद एक मंदिर हूं और तुम उसकी मूरत हो, गठबंधन में साथ निभाओ क्योंकि बहुत खूबसूरत हो। और जिनके सूरत से भी नफरत थी कभी, उनसे मिलने अब ये महागठबंधन वाले रोज जाते हैं और कहते हैं कि मैं खुद एक मंदिर हूँ, तुम उसकी मूरत हो, गठबंधन में साथ निभाओ क्योंकि तुम बड़ी खूबसूरत हो। और आगे कहते हैं कि जिंदगी के इस मोड़ पर मिल गए हैं हम, आओ लूटने लुटवाने का वादा करें, ये मोदी है झूठा कुछ करता नहीं, ये देश को बताने का वादा करे। तो ऐसी तमाम बातें करते हैं। तो इनके नज़र में मोदी जी के कार्यकाल में जितने भी कार्य देश हित में हुए उसको ये सब झूठा बताते हैं। नमामि गंगे हुआ, जनधन योजना हुआ, सर्जिकल स्ट्राइक हुआ, एयर स्ट्राइक हुआ, राम मंदिर हुआ, सैटेलाइट धारा 370, चंद्रयान 3, ऐसे तमाम योजनाएं मोदी जी के कार्यकाल में देश हित में हुए और पूरे भारत का डंका पूरे विश्व में बजाया मोदी जी ने। तो उन पे ये तरह तरह का आरोप लगाते हैं। तो मोदी जी कहते हैं कि सजा दूंगा सोने से हिंद तुम्हारा, बना दूंगा सोने की चिड़िया दोबारा, चमकता रहेगा ये भारत हमारा, और खुशियों से भर दूंगा दामन तुम्हारा, मिटा दूंगा घर से गरीबी तुम्हारी, और बदल दूंगा अपने पौरुष से तकदीर तुम्हारी। और विपक्षियों नजर झुकाओ, घबराए हो थोड़ा विश्राम करो, देखो मुझे देखो, मेरा ही नाम मोदी है, मुझे सलाम करो। जो बात बंधन में थी वो गठबंधन में खुल जाएगी, बड़ी जल्दी इनकी पोल भी खुल जाएगी। और हमने तो देखा है बाघों को भी पूंछ उठाकर भागते हुए, शेर के साथ जंग में आने दीजिए, इनकी औकात भी खुल जाएगी।
तो Manish kashyap जी के बारे में क्या ख्याल है आपका?
देखिए, Manish kashyap जी हमारे भाई हैं और राष्ट्रवाद के मुद्दों पर निरंतर वो काम कर रहे हैं और असामाजिक तत्व तो उनको काफ़ी ज़्यादा परेशान करने का कदम कदम पर प्रयास भी करती हैं, लेकिन मनीष भाई के लिए इस देश का एक एक राष्ट्रवादी उनके साथ खड़ा है। उनको इनविटेशन कार्ड और निमंत्रण नहीं देना पड़ेगा अगर वो किसी संकट में फंसते हैं तो। हम लोग उनके साथ कदम से कदम मिला के हैं। और कभी कभी बाला बिहारी उनके साथ कदम से कदम मिला करके जीवन भर है Manish kashyap जी के साथ, ये कंफर्म है।
तो जीवन भर का आश्वासन आप दे रहे हैं फिर उनके लिए कुछ कविता लिखे हैं आप?
अ- अभी तो देखिए मनीष भाई जो हैं उनके ऊपर मैंने उनके बहुत सारे मुद्दे पर हमारी लगभग 10 से ज़्यादा कविताएं होंगी, लेकिन अभी मुझे याद नहीं है।
अच्छा, तो एक और राष्ट्रवादी, चलिए राष्ट्रवादी एक और कविता सुन लेते हैं आपसे।
बहुत पुरानी कविता। देखिए, पाकिस्तान और की आदत है कि हमेशा छुप के वार करता है। कारगिल विजय दिवस है और पाकिस्तानियों से कहना चाहूँगा कि पाकिस्तानियों, गोला बारूद से खेलने के लिए छप्पन इंच का सीना चाहिए और छप्पन इंच का सीना तो हमारे हिंदुस्तान में होता है। शेर तो हिंदुस्तान में पाए जाते हैं, पाकिस्तान में तो कायर और कंगाल पाए जाते हैं। और सुनिए, कविता की कुछ पंक्तियां हैं कि वो नजरों से नजरें मिलाकर दुश्मन का हर राज निकाल लेता है, वो आवाज से ही पूरे नजर, वो आवाज से ही पूरे शरीर का वजन निकाल लेता है, और इसलिए हम उसको दिल में बिठाए हैं क्योंकि धुआं देकर वो दुश्मनों की जान निकाल लेता है, और उसका नाम Narendra modi है।
हम्म।
तो ये बात समझना होगा।
मतलब कि आप सिर्फ राजनीति मुद्दों पे और बीजेपी के पक्ष में ज़्यादातर लिख रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवादियों की पार्टी है, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, पूरा देश जानता है।
हम्म।
तो हम राष्ट्रवादियों का समर्थन करते हैं तो हम बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी का समर्थन करेंगे, मोदी जी का समर्थन करेंगे, योगी जी का समर्थन करेंगे, मनीष भाई का समर्थन करेंगे।
मतलब कि अंत में एक और सवाल कि मतलब प्रेम रस का कोई कविता आपके पास नहीं है?
नहीं नहीं नहीं, प्रेम रस का कविता नहीं है, ये मातृभूमि है हमारी, हम इस राष्ट्र के लिए समर्पित है, हमारी कलम इस राष्ट्र, इस राष्ट्र के लिए समर्पित है। और देखिए, एक कवि की ये धर्म भी है कि जब भी क्रूर तानाशाही अत्याचार बढ़ जाए तो सोई हुई जनता की जमीर जाग जाती है। विकट परिस्थितियों में, संकट की घड़ियों में कुंभकर्ण जैसों की नींद भाग जाती है, और खुद के मान और देश के ईमान खातिर गूंगे की भी जुबान जाग जाती है, और धर्म संस्कृति की पहचान डूबने लगे तो हर देशवासी की स्वाभिमान जाग जाती है।
तो अभी हमारे साथ राष्ट्रवादी कवि बाला बिहारी थे, जो लगातार सामाजिक, राजनीतिक और राष्ट्रवादी मुद्दों पर कविता लिखते हैं। इनका कविता सुनकर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और देखते रहें Sach Talks news.